दुनिया के दो सबसे अमीर व्यक्तियों के बीच अंतरिक्ष में उपग्रह भेजने के मामले में जंग छिड़ गई है। amazon के मालिक jeff bezos और spacex के मालिक elon musk उपग्रह की जगह के लिए अमेरिकी नियामक में आमने सामने है। दरअसल दोनों कंपनियों के बीच उपग्रह को कक्षा में स्थापित करने की ऊंचाई यानी कि ऑर्बिट रेंज को लेकर लड़ाई चल रही है। starlink उपग्रहों का एक ऐसा समूह है जो इंटरनेट प्रदान करता है। इसे elon musk की एरोस्पेस कंपनी spacex द्वारा बनाया जा रहा है। यह उपग्रह नेटवर्क पृथ्वी की सतह से पाँच सौ पचास किलोमीटर ऊपर कम पृथ्वी की कक्षा में संचालित होता है। पारंपरिक इंटरनेट उपग्रहों से विपरीत जो पैंतीस हज़ार किलोमीटर की अधिक ऊंचाई पर स्थित है। starlink को एक हज़ार एक सौ से एक हज़ार तीन सौ पच्चीस किलोमीटर की कक्षा में उपग्रह भेजने को लेकर स्वीकृति मिली है। हालांकि अब elon musk पाँच सौ चालीस से लेकर पाँच सौ सत्तर किलोमीटर की कक्षा में उपग्रह स्थापित करना चाहते हैं। spacex का पहला starlink मिशन चौबीस मई दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया था, जिसमें साठ उपग्रह थे। कंपनी के पास बारह हज़ार starlink उपग्रहों को लॉन्च करने की मंजूरी है और उन्होंने तीस हज़ार अन्य उपग्रहों के प्रक्षेपण को मंजूरी देने के लिए U S federal communication commission यानी कि अमेरिकी संघीय संचार आयोग से अनुरोध किया है। पच्चीस जनवरी को spacex ने एक साथ एक सौ तैंतालीस सैटेलाइट लॉन्च की। ये अब तक एक साथ लॉन्च की गई सबसे ज्यादा सैटेलाइट है। भारत में अपने कारोबार का विस्तार कर चुकी ई कॉमर्स कंपनी amazon भी अब ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के क्षेत्र में कदम रखने जा रही है। इस क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए amazon भविष्य में अपने ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए तीन हज़ार सैटेलाइट को लॉन्च करने वाला है। इस प्रोजेक्ट को कंपनी ने project kuiper का नाम दिया है। इस प्लान के पीछे amazon की एक लॉन्ग टर्म सोच है। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत लो अर्थ ऑर्बिट यानी कि लियो सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा, जिससे यूजर्स को लो लेटेंसी में भी हाई स्पीड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी की सुविधा मिलेगी। यह कंपनी की महत्वाकांक्षी योजना है जिसकी तैयारी में कंपनी जुट गई है। U S federal communication commission यानी कि अमेरिकी संघीय संचार आयोग ने कंपनी को project kuiper द्वारा पाँच सौ नब्बे से छह सौ तीस किलोमीटर की कक्षा में उपग्रह को भेजने की अनुमति दी है। दोनों कंपनियों के बीच उपग्रह को कक्षा में स्थापित करने के लिए ऊंचाई को लेकर खींचतान चल रही है। मस्क की कंपनी spacex ने अब पाँच सौ चालीस से पाँच सौ सत्तर किलोमीटर की रेंज के लिए एफ सी सी को आवेदन भेजा है। लोअर ऑर्बिट में इंटरनेट की गति तेज होती है क्योंकि इंटरनेट सिग्नल को ज्यादा दूरी तय नहीं करनी पड़ती। elon musk की कंपनी का कहना है कि उपग्रह जितना पृथ्वी से नजदीक रहेगा उतना अच्छा होगा। इसके अलावा उपग्रह पृथ्वी से नजदीक होने से अंतरिक्ष में रहे अवरोध भी कम होंगे। वहीं दूसरी ओर jeff bezos भी project kuiper के माध्यम से इसी ऑर्बिट रेंज के आधारित उपग्रह बनाने के प्रयास में है। इंटरनेट के माध्यम से कनेक्टिविटी अब एक विकल्प नहीं बल्कि एक सबसे बड़ी जरूरत बन गई है। बिलों का भुगतान, यात्रा, किराने का सामान, सोशल मीडिया, गेमिंग और भी बहुत कुछ इंटरनेट पर निर्भर है। ज़रूरत बढ़ी है तो उसको भरोसेमंद बनाने की कोशिश भी शुरू हो गई है। आज भी हमारे देश में कई इलाके हैं जहां पर इंटरनेट नहीं पहुंच पाया है।
इसी कमी को पूरा करने के लिए अब satellite internet का सहारा लिया जा रहा है, जिसके जरिए सुदूर इलाकों से लेकर पहाड़ों और घाटियों में भी इंटरनेट उपलब्ध हो सकेगा। सबसे महत्वपूर्ण यह भी है कि इसके लिए कोई फाइबर केबल की ज़रूरत नहीं होगी। यह टेलीकॉम कंपनियों की सबसे बड़ी मुश्किल भी है, क्योंकि हर इलाके में फाइबर केबल को बिछाना संभव नहीं होता है। सरल शब्दों में satellite internet का अर्थ है कि इंटरनेट सेवा प्रदाता यानी कि I S P अंतरिक्ष में मौजूद सैटेलाइट को डेटा सिग्नल भेजता है, फिर यह आपके घर या किसी अन्य रिसेप्टर में एक डिश एंटेना पर वापस बाउंस करता है। परंपरागत रूप से फाइबर केबल की सहायता से इंटरनेट प्रदान किया जाता है, लेकिन satellite internet में फाइबर केबल की आवश्यकता नहीं रहेगी। ऐसे में आप हमेशा ऑनलाइन रहने के लिए satellite internet पर भरोसा कर सकते हैं। satellite internet का सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये हर जगह पर उपलब्ध है। satellite internet केबल पर निर्भर नहीं है। ऐसे में जहां भी सिग्नल के रिसेप्टर्स हैं वहां satellite internet मौजूद होगा। satellite internet की गति पिछले कुछ वर्षों में बढ़ गई है। एक रिपोर्ट के अनुसार कुछ उपग्रह इंटरनेट प्रदाताओं ने उपयोगकर्ताओं को पच्चीस एम बी पी एस download गति प्रदान करना शुरू कर दिया है। प्राकृतिक आपदाओं के मामले में satellite internet वरदान साबित होगा। केबल इंटरनेट कनेक्शन के साथ ऐसा नहीं है, क्योंकि प्राकृतिक आपदाओं के दौरान इंटरनेट केबल गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो सकते हैं। दूर दराज के लोगों, ग्रामीण क्षेत्रों के विद्यार्थियों और दुर्गम स्थानों पर तैनात सैनिकों के लिए satellite internet वरदान साबित होगा। जो लोग हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन चाहते हैं, satellite internet उनके लिए थोड़ा निराशाजनक हो सकता है। फेयर यूज पॉलिसी की सीमाएं बहुत कठोर है। satellite internet cable internet की तुलना में अधिक महंगा रहेगा। इंटरनेट कनेक्शन धीमा होने के कारण केवल बुनियादी चीज़ें इसके माध्यम में की जा सकती है। ऑनलाइन गेमिंग और फोर जी स्ट्रीमिंग अभी भी दूर की कौड़ी है। Satellite internet virtual private networks यानी कि वी पी एन को सपोर्ट नहीं करता है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो और आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।